आज मैं बताने वाली हूँ three ways to improve vocabulary in children in a very realistic way. जैसा कि आप जानते हैं कि स्पीच डेवलपमेंट में vocabulary का कितना बड़ा हाथ है और अगर आप फॉलो करते हैं मुझे तो मेरे सारे वीडियोस में आपको vocabulary बिल्डिंग के कुछ ना कुछ टिप्स ज़रूर मिल जाएंगे। तो अगर आपने vocabulary बिल्डिंग या vocabulary लर्निंग या vocabulary कितना इम्पोर्टेंट है स्पीच एंड लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए ये अभी तक आपको नहीं पता है या आप जानना चाहते हैं तो इसके ऊपर मेरी पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप ज़रूर देखिएगा चैनल में जाके। हेलो नमस्ते, मैं डॉक्टर Anamika हुई audiologist and speech language pathologist हूँ और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि इस चैनल पे मिलेंगी ऐसी ही यूज़फुल एंड इंफॉर्मेटिव वीडियोज़। इस वीडियो को एंड तक देखिए क्योंकि एंड में रहेगा अगेन एक सरप्राइज़। अब से हर वीडियो के एंड में मैं कमेंट बॉक्स से एक क्वेरीज लूँगी आपकी और उसे रिप्लाई करूँगी। ये activity mild autism, ADHD, Down syndrome के बच्चों के लिए है और नॉर्मल डेवलपमेंट के बच्चों के लिए भी है जिनको स्पीच डिले है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला टिप्स, ये बोनस टिप्स आप बोल सकते हैं, मेरे हर वीडियो में आपको मिलेगा और मैं पर्सनली इस पे बहुत बिलीव करती हूँ कि रिड्यूस Screentime. इसको मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगी, यहाँ पे मेरा पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप जाके देख सकते हैं। फर्स्ट वे है take categories while learning. Categories मतलब एनिमल्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, इस तरह से। बहुत पेरेंट्स करते हैं कि रैंडमली बहुत सारी चीज़ें लेकर बच्चे को सिखाना शुरू करते हैं और बच्चा कंफ्यूज्ड और फोकस्ड लर्निंग नहीं हो पाती है। तो फोकस्ड लर्निंग के लिए आप बात तो करिए डिफरेंट चीज़ों की, बच्चे को एक्सपोजर दीजिए बात करके, लेकिन सिखाइए आप कैटेगरी वाइज, लाइक दो एनिमल, दो फ्रूट्स, दो वेजिटेबल्स, और जैसे जैसे बच्चा ये सीखने लगे आप एक एक करके इंट्रोड्यूस करवाते रहिए। तो फोकस लर्निंग करनी है और कैटेगरी वाइज लर्निंग करनी है ताकि बच्चा भी सीख सके, आपको भी कॉन्फिडेंस मिले कि नहीं बच्चा कुछ सीख रहा है। दो एनिमल्स, दो फ्रूट्स या पांच एनिमल, पांच फ्रूट्स, पांच वेजिटेबल्स बच्चा जानने लगा है, सीखने लगा है, बच्चे को बोलते हैं तो बच्चा लाता है, तो आपको भी कॉन्फिडेंस मिलेगा, बच्चे के इम्प्रूवमेंट का पता चलेगा और बच्चे को भी कॉन्फिडेंस मिलेगा। दूसरा पॉइंट जो मैं बताने वाली हूँ बहुत ही इफेक्टिव है और बहुत ही realistic है। Make every opportunity a learning opportunity. इस पॉइंट को मैंने इसलिए चूज़ किया कि बहुत पेरेंट्स बोलते हैं कि हम घूमने गए थे, हमने बच्चे को नहीं करवाया, हम शादी में गए थे तो हमने बच्चे को नहीं करवाया, तो क्या आपको ये नहीं लगता है कि ये बच्चे का डिफरेंट एक्सपोजर हो सकता है? डिफरेंट जगह है, डिफरेंट लोग हैं, सोशलाइजेशन करवा सकते हैं, डिफरेंट जगह का नाम हो सकता है, डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं, डिफरेंट नदी पहाड़ जो भी बच्चा देख रहा है वो चीज़ें डिफरेंट है। घर से आप निकल रहे हो मतलब बच्चे को बहुत ज़्यादा एक्सपोजर आप दे सकते हो। तो make every opportunity a learning opportunity for the child. बच्चे को अगर पॉइंटिंग में दिक्कत है तो बाहर जाके आप पॉइंटिंग करवा करवा के आप पूछ सकते हैं कि ये नदी है, ये ट्रेन है, ये पानी है, ये नदी में देखो कितना पानी है, या कोई बोट वगैरह दिख गई तो ये बोट है। इस तरह से आप पॉइंटिंग करवा के बच्चे को vocabulary बिल्ड कर सकते हैं जो बच्चा घर पे बैठा नहीं कर सकता। दूसरा एग्जाम्पल देती हूँ, शादी में क्या करवा सकते हैं। शादी में कितने लोग आते हैं, सबसे हाय हेलो नमस्ते जो भी आप कंफर्टेबल है, आपके कल्चर से मैच करता है वो आप करवाइए। बच्चा अगर नहीं करता है तो बच्चे को इशारे से सिखाइए, ये करवा सकते हैं, लोगों से मिलवा सकते हैं। मतलब ऐसे छोड़ना नहीं है बच्चे को। आप पंद्रह मिनट एवरीडे निकालेंगे और बच्चे से तरह तरह की नई नई चीज़ें दिखाएंगे। कितना कुछ रहता है शादी में देखने के लिए, फ्लावर्स रहते हैं, एनिमल्स रहते हैं। अगर आप गांव में गए हैं तो नेचर रहता है, अगर आप दूसरे सिटीज़ में गए हैं तो कुछ ना कुछ डिफरेंट दिखेगा ही जो कि आपके सिटी में नहीं है, आपके घर में नहीं है। तो ये सारी चीज़ें आपको दिखानी है, एक्सपोजर बढ़ानी है और जो चीज़ें आप दिखा रहे हैं उसे नाम से पुकारते हुए बच्चे से बात करनी है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा बच्चे को vocabulary मिलेगी इन सारी चीज़ों से। देखिए, थोड़ा एफर्ट तो आपको भी देना पड़ेगा क्योंकि सिर्फ थेरेपी से बात नहीं बनेगी। मेरा थर्ड पॉइंट है unstructured play time. Unstructured play time मतलब जहाँ पे बच्चा खुद खेल रहा है, मतलब जहाँ पे आप इंस्ट्रक्शंस नहीं दे रहे हो, जहाँ पे आप कुछ एक्टिविटी के लिए नहीं बोल रहे हो, वो चीज़ है अनस्ट्रक्चर्ड प्ले। मतलब बच्चे को खुद ही खेलने दीजिए, खुद ही चीज़ों के रूल्स बनाने दीजिए, खुद चीज़ों को एक्सप्लोर करने दीजिए। मिट्टी से खेले या कप से खेले या जो टावर टाइप का जो प्ले टॉयज़ रहते हैं वो उससे खेले, कुछ भी करे, लेकिन उनको अपने हिसाब से बच्चे को खेलने दीजिए। इससे बच्चे की क्रिएटिविटी बाहर आती है, बच्चे की मेमोरीज़ बनती है, बच्चा खुद से कुछ रूल्स बनाना सीखता है जो कि हमसे बिल्कुल अलग होती है। हम कुछ चीज़ें सपोज़ कि लेयर पे रखते हैं साइड बाय साइड और बच्चा खुद से ऊपर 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 करके टावर बनाना सीखता है। तो ये बच्चे का खुद का स्टाइल है खेलने का, तो बच्चा खुद का रूल्स खुद बना रहा है, डिसीजन मेकिंग कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है बच्चे को आगे ले जाने के लिए, vocabulary बिल्ड करने के लिए। इससे बच्चे की कॉग्निटिव डेवलपमेंट भी बढ़ती है और आपको भी मौका मिलता है ये देखने के लिए कि बच्चा कितना क्रिएटिव हो सकता है। अब देख लेते हैं कौन सा है वो सरप्राइज़। जी हाँ, कमेंट बॉक्स वाला सरप्राइज़। तो अगर आपका भी कोई क्वेरी है या कमेंट है या सजेशन है, प्लीज़ जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखिए और इंस्टाग्राम में भी मुझे फॉलो करें, क्योंकि इंस्टाग्राम से भी मैं क्वेश्चंस ले सकती हूँ। तो आज का क्वेश्चन मिस रोहिणी कोकने जी ने किया है। मेरा बेबी 18 मंथ्स का है, मेरे बेबी को लैक ऑफ आई कांटेक्ट है और वो अपने नेम कॉलिंग पे रिस्पॉन्ड नहीं करता, तो क्या ये ऑटिज्म है? रोहिणी जी, ऑटिज्म एक स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर है जिसमें सिर्फ दो सिम्टम्स से डायग्नोज नहीं कर सकते। मेरी ये वाली वीडियो देखिए, इसमें मैंने बताया है कि ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर के अलावा भी ये सिम्टम्स किन किन कंडीशंस में हो सकते हैं। आप प्रॉपर डायग्नोसिस के लिए जा सकते हैं स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट के पास। आप मुझे भी मेल कर सकते हैं askanamika10@gmail.com पे असेसमेंट एंड गाइडेंस के लिए। I hope ये सरप्राइज़ आप सबको अच्छा लगा। आशा करती हूँ मेरी वीडियो से आपको हेल्प मिल रही है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि आपका एक एक्शन किसी बच्चे के डेवलपमेंट में फ़र्क ला सकता है। Thank you for watching.